Why India underperformed in FIFA World Cup qualifiers and should we look for new coach? जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि भारतीय फुटबॉल टीम ने इस FIFA World Cup Qualifiers में अपने दर्जे से नीचे की परफॉर्मेंस क्यों दी, उसके पीछे क्या रीज़न थे, और साथ में वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि क्या हमें एक नए कोच की ज़रूरत है या एक नए कोच के साथ एक नए सिस्टम की ज़रूरत है या एग्जिस्टिंग कोच के साथ ही हम एक नए सिस्टम या एक नए एंथुजियाज्म के साथ इस चीज़ को फिर से स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करते वीडियो को आपको मैं बता दूं कि ग्रुप ई में FIFA World Cup Qualifiers के सेकेंड राउंड क्वालिफिकेशंस में कतार, ओमान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के साथ थी हमारी Indian National Football Team. अगर हम बात करें कतार के फीफा रैंकिंग की तो फिफ्टी सेवन्थ फीफा रैंकिंग पे आती है, ओमान एट्टी एथ फीफा रैंकिंग पे आती है, अफगानिस्तान one hundred forty ninth FIFA ranking पे आती है और वहीं बांग्लादेश की टीम one hundred eighty fourth FIFA ranking पे आती है और हमारी Indian National Football Team one hundred fifth FIFA ranking पे आती है। इन सारी टीमों का एक ग्रुप बना था पॉट के हिसाब से। और अगर हम बात करें फीफा रैंकिंग्स के हिसाब से, जिस तरह से ख़त्म किया इस ग्रुप में सारी टीमों ने, तो बिल्कुल जस्टिफाइबल था। कतार सबसे टॉप की टीम थी, कतार टॉप पे फिनिश की। ओमान सेकंड टीम थी तो ओमान ने सेकंड फिनिश किया, इंडिया ने थर्ड फिनिश किया, अफगानिस्तान ने यहाँ पे फोर्थ फिनिश किया और बांग्लादेश ने आखिरी पायदान पे ख़त्म किया। तो वो सारी चीज़ें तो सही है दोस्तों, उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जिस तरह से Indian National Football Team ने थर्ड फिनिश किया, जिस पॉइंट्स के साथ फिनिश किया और जिस तरह के गोल्स दागे और जिस तरह के यहाँ पे गोल्स खाए, जिस तरह से क्या डिफरेंस रहा, वो बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था। और हम जो फैंस हैं या जो भी इंडियन फुटबॉल को फॉलो करता है, कम से कम इस ग्रुप में हम सोच रहे थे कि इससे कहीं अच्छा Indian National Football Team perform कर सकती है, क्योंकि एक प्रॉमिसिंग स्टार्ट मिला था Indian National Football Team को। ओमान के खिलाफ जो हमने सेवेंटी फिफ्थ मिनट तक जो मैच खेला था FIFA World Cup Qualifiers का अपना पहला मैच जो गुवाहाटी में हुआ था, एक बहुत ही क्राउड के बीच में, वहाँ पे हम लोग वन ज़ीरो से लीड कर रहे थे और आखिरी में एटी एथ मिनट के बाद यहाँ पे ओमान ने काउंटर अटैक्स किए और दो गोल करके वो आखिरी में मैच हमसे छीन के ले गए। तो वो जो सेवेंटी फिफ्थ मिनट था, मैं कहूँगा इस पूरे FIFA World Cup Qualifiers के बेस्ट सेवेंटी फिफ्थ मिनट थे यहाँ पे Indian National Football Team के लिए। वहीं अगले मैच में हमने कतार को ज़ीरो ज़ीरो से होल्ड कर दिया, वो एक अच्छा रिजल्ट था, लेकिन मैं कभी नहीं कहूँगा कि one of the best results या बेस्ट रिजल्ट था यहाँ पे Indian National Football Team के लिए आज तक के हिस्ट्री के लिए, क्योंकि आप कोई भी टीम हो एशिया की, मैं फिर से यही कहूँगा, अपने पिछले वीडियोस में भी कहता हूँ कि जापान और साउथ कोरिया को अगर छोड़ दे तो कोई भी ऐसी मिडिल ईस्ट की यहाँ पे कोई कंट्री नहीं है जिसे हम हरा नहीं सकते, क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इन दोनों टीम में अगर इंडिया से कंपेरिजन करें किसी टीम की। बस बात यह है कि उनके जो प्लेयर्स हैं वो ज़्यादा मैचेस खेलते हैं, ज़्यादा ट्रेन होते हैं और उसी चलते वो डिफरेंस आ जाता है। और साथ में हमारी मेंटालिटी जो सबसे बड़ी चीज़ है, जिस के बारे में इस वीडियो में मैं एक थोड़ा सा लंबा डिस्कशन करूँगा आगे जाके, वो भी एक बहुत बड़ा यहाँ पे बैरियर है Indian National Football Team के ग्रोथ में।
चलिए दोस्तों, मैं पहले मेंटालिटी की ही बात कर लेता हूँ। अगर हम बात करें यहाँ पे ओमान के खिलाफ, तो जिस तरीके से हमने स्टार्ट किया था अपने FIFA World Cup Qualifiers के एक पॉजिटिव माइंड के साथ कि हम इस टीम को हरा सकते हैं और हराएंगे, क्योंकि ओमान एक बहुत ही बहुत खतरनाक टीम हम नहीं कह सकते। एटीएथ फीफा रैंकिंग पे आती है, एक समय में इंडिया भी नाइन्टी फिफ्थ फीफा रैंकिंग पे आई थी, और ये भी टीम जो है ओमान की वो एटीएथ से नाइन्टी फिफ्थ फीफा रैंकिंग तक यहाँ पे ऊपर नीचे करते रहती है हमेशा, और बहुत कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, मतलब मैं फिर से कहूँगा। तो उसके खिलाफ जो हमने स्टार्ट किया था वो बिल्कुल सही किया था। अब आखिरी में यहाँ पे दो गोल खा गए, लेकिन चलो सही है, कोई दिक्कत नहीं। वहाँ पे आपको इम्प्रूवमेंट करना चाहिए था कि हमने आखिरी में दो गोल क्यों खाए, वो हमें वहाँ पे चीज़ें चेंज करनी चाहिए थे। लेकिन अब हम क्या करने लगे कि कतार के खिलाफ जब हम उतरे तो पूरा हम डिफेंसिव हो गए, हम आगे अटैक ही नहीं कर रहे थे। कुछ कुछ अटैक्स बताए, उदांता सिंह ने एक लगभग गोल दाग दिया था, यहाँ पे शहल आगे बॉल लेके निकल गए थे लेकिन फाउल कर दिया, लेकिन वो तो पार्ट ऑफ गेम है, जब तक आप रिजल्ट निकाल के नहीं लाओगे तो मतलब उसको काउंट भी नहीं करते हैं। थोड़े दिन बाद हमें कुछ दिनों तक वो याद रहेगा, तीन चार सालों तक कि उदांता ने ऊपर से बॉल मारा था, शहल बॉल लेके आगे निकल गए थे लेकिन फाउल कर दिया गया था उनके ऊपर से, रेड कार्ड वहाँ पर डिजर्व करते थे कतार के प्लेयर। लेकिन वो सारी भी चीज़ें हैं जो दोस्तों वो बस तीन चार साल तक याद रहती है, लेकिन जो ग्रोथ हुआ वो रिजल्ट्स पे होता है मेरे हिसाब से, और बाद में रिफ्लेक्ट भी रिजल्ट्स ही होते हैं। तो वहाँ पे आपको एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ उतरना चाहिए था। भले आप मैच को हार जाते लेकिन आपको एक अच्छे तरीके से कोशिश करनी चाहिए था कि हम भी अटैक करें। हमारे पास भी क्रिएटिव प्लेयर्स थे, सहल अब्दुल समद थे, ब्रैंडन फर्नांडिस उस मैच में खेल रहे थे या नहीं खेल रहे थे मेरे को अच्छे से याद नहीं, लेकिन हमारे पास स्क्वाड था जो कि उस तरीके से खेल सकता था। लेकिन आप एक ख़राब माइंडसेट के साथ गए वहाँ पे। अब यहाँ पे बांग्लादेश के खिलाफ क्या हुआ कि आपने पूरी हाइप कर दी कि भाई हम तो बांग्लादेश को बिल्कुल थ्रैश कर देंगे, बांग्लादेश की टीम ऐसी है कि हमारे सामने टिक नहीं सकती है। और हुआ क्या, यहाँ पे आप गए अटैक करने के लिए, आपको पता ही नहीं है कि आखिरी में जाके बॉल गोल में कैसे मारा जाता है। ये एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक बिल्कुल पूरे FIFA World Cup Qualifiers, यहाँ तक जो दो फ्रेंडली यहाँ पे इंडिया ने यूएई और ओमान के खिलाफ खेले, उसमें भी मेरे को दिखा कि एक होता है जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस और एक लैक, लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन जो यहाँ पे फाइनल थर्ड में स्ट्राइकर्स के बीच में होता है। एक सुनील छेत्री को छोड़ दें तो बाकी कोई भी, मनवीर सिंह भी बिल्कुल हबल कर जाते हैं, बिल्कुल मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि आखिरी में जाके पैर के बीच में उनका बॉल फंस जाता है। क्या होता है मेरे को समझ नहीं आता, लगता कभी उन्होंने पहले गोल नहीं मारा उस सिचुएशन में। तो वो सारी चीज़ों के पीछे एक रीज़न है दोस्तों। वो रीज़न ये है कि हमारी टीम जो है एज अ यूनिट बहुत कम खेलती है। अगर एज अ यूनिट हम बहुत कम खेलेंगे और मेजॉरिटी ऑफ द टीम्स, जैसे अगर हम ओमान से खेलें, ईरान से खेलें या किसी भी टीम से खेलें, कतार से खेलें, तो हम बिल्कुल यहाँ पे सेट बैक कर लें और हम स्ट्राइकर्स को बिल्कुल ऐसा बोल दें कि आप भी डिफेंस करो, आप भी डिफेंस में आके योगदान करो, आगे आपको नहीं जाना है, फुल थ्रॉटल अटैक आपको नहीं करना है। तो वो सारी चीज़ों अगर आप बोल दोगे तो कभी यहाँ पे एक असली मैच में जो स्ट्राइकर्स गोल मारने की एक कैपेबिलिटी होती है, जो पैर खुलते हैं, वो कभी खुल नहीं पाएंगे आपके। भले आप हार जाओ कतार के खिलाफ टू वन से, भले आप हार जाओ फोर टू से, फोर वन से, लेकिन आप जो एक गोल मारोगे वो हमेशा एज अ कॉन्फिडेंस वो स्ट्राइकर के माइंड में रहेगा।
उनके मसल मेमोरी में रहेगा कि हाँ मैं जब इस सिचुएशन में आया था, जब गोलकीपर इस पोजीशन में था और जब प्लेयर मेरे इस पोजीशन में थे तो मैंने कैसे गोल मारा था। वो चीज़ यहाँ पे काम तब करती है जब हम अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल या कह सकते हैं हमारी रेंज की कुछ टीम्स के साथ खेलते हैं और जहाँ हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें थ्री पॉइंट चाहिए लेकिन हमें नहीं मिल पाते हैं, क्योंकि हमें ने चांसेस तो क्रिएट किए लेकिन जब हम आखिरी में जाते हैं गोल मारने के लिए तो हमारे पास वो मसल मेमोरी हमारे स्ट्राइकर्स के पास नहीं हो होती, हमारे प्लेयर्स के पास नहीं होती, जिसके कारण हम उस चीज़ को कन्वर्ट कर सकें। तो ये एक सबसे बड़ी दिक्कत है यहाँ पे हमारे प्लेयर्स के बीच में, क्योंकि हम मौके कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। और साथ में अगर हम बात करें दोस्तों कि हुआ क्या कि चलो ठीक है, कोरोना आया, छः सात महीने के लिए सब कुछ बंद हो गया था, जो फर्स्ट वेव आया था। अब उस बीच में जो हमारे कोच साहब थे वो क्रोएशिया में ही बैठे हुए थे। अगर हम बात करें कतार की या किसी दूसरे टीम की, तो उनके कोच तुरंत ही उन्होंने ज्वाइन किया, कितने सारे फ्रेंडली मैचेस खेले, कुछ भी कराया, कैंप भी लगाया। चलो फ्रेंडली मैचेस दूसरे कंट्री खेलने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन हम अपने में कैंप करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे दोस्तों, एज ए यूनिट हम रहेंगे। लेकिन वो चीज़ हमें देखने को नहीं मिली और वही चीज़ हमें पे करनी पड़ी बाद में। अगर हम बात करें अभी कतार की, तो कतार के पास अभी नवंबर तक उनके पास बिल्कुल शेड्यूल्ड उनके मैचेस हैं कि हमें इस मैच को खेलना है, हमें इस मैच को खेलना है। और उसके बजाय वो जो शेड्यूल है, अब मैं अगर उनके इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करता हूँ, क्योंकि मैं कतार फुटबॉल को फॉलो करता हूँ थोड़ा बहुत, तो मेरे को पता है कि वो जब भी यहाँ पे कोई मैच खेलने वाले रहते हैं तो बिल्कुल अनऑफिशियल मैचेस यहाँ पे शेड्यूल कर देते हैं। वो लगभग वो अगर मैं बात करूँ तो 20 से 25 मैचेस खेलते हैं। अब उसके पीछे रीज़न भी है कि 2022 में FIFA World Cup होने वाला है, वो होस्ट हैं तो उनको खेलना ज़रूरी है, लेकिन वो चीज़ हमारी Indian National Football Team भी कर सकती है। अगर आपको कोई क्वालिटी अपोनेंट नहीं मिलते, जैसे कोई एशिया की टॉप टीम नहीं मिलती, तो आप यहाँ पे यूरोप की किसी लोअर रैंक टीम से खेलो। आप भाई नेपाल से ही खेलो, नेपाल कोई बहुत ख़राब फुटबॉल नहीं खेलती है। आप अफगानिस्तान से ही खेलो, आप किसी भी टीम से, मलेशिया से खेलो, थाईलैंड से खेलो, कम से कम आप जब तक फुटबॉल नहीं खेलोगे, वियतनाम से खेलो, वियतनाम एक बहुत ही मजबूत टीम कह सकते हैं, और वो मजबूत इसलिए हुई है क्योंकि उनके जो भी प्लेयर्स हैं वो रेगुलर मैचेस खेलते हैं, उनके कॉन्फेडरेशन जो सब कॉन्फेडरेशन है उसमें काफ़ी मैचेस होते हैं, इसलिए वो इतने डेवलप कर पाए हैं। और हमारे प्लेयर्स जो हैं वो मैचेस ही नहीं खेलते। अभी अगर मैं आपको बताऊँ तो अभी बीच में कोई मैच नहीं है, यहाँ पे जून तो चला गया, जुलाई में कोई मैच नहीं है, अगस्त में कोई मैच नहीं है, सितंबर पंद्रह से सैफ है। अब सैफ में भी यहाँ पे मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप चार मैचेस खेलोगे, नहीं तो आप पाँच मैचेस खेलोगे, मैक्सिमम चार मैचेस खेलोगे आप दोस्तों सैफ में, उससे ज़्यादा मैचेस आपको नहीं मिलेंगे सैफ चैम्पियनशिप्स में भी। तो वहाँ पे भी वो बात ख़त्म हो जाती है। आपको यहाँ पे अपनी टीम के लिए ए I F F को ज़रूरी है, कोच के ज़रूरी है कि वो आके इंडिया में रहे। अभी भी क्या हुआ है कि ये जो FIFA World Cup Qualifiers ख़त्म हुए हैं तो वो चले गए वापस से Croatia, Indian national football team के प्लेयर आ चुके हैं, अपने अपने स्टेट में चले गए हैं।
एज अ यूनिट वो है ही नहीं, तो कभी भी वो परफॉर्म अच्छा नहीं कर पाएंगे। अगर इसी चीज़ को हम सिस्टम को लेके चलेंगे और बस बोलेंगे come on India let's football, उससे कुछ नहीं होने वाला। आप नवंबर से यहाँ पे आईएसएल स्टार्ट करोगे, इतने दिन तक Indian National Football Team के प्लेयर्स करेंगे क्या आखिर? क्योंकि फरवरी से जो है यहाँ पे FIFA World Cup Qualifiers जो खत्म हो गए सेकेंड राउंड, उसके बाद एएफसी एशियन कप के जो थर्ड राउंड क्वालिफिकेशन जिसमें Indian National Football Team ने क्वालिफाई किया है वो स्टार्ट होगा, और उससे पहले कोई ऑफिशियल शेड्यूल आपका नहीं है। अ, अगर हम सैफ चैंपियनशिप्स को छोड़ दे तो, तो उतने दिन अगर आप मैच एज ए यूनिट खेलोगे ही नहीं तो आप डा-, डायरेक्ट जाके एएफसी थर्ड राउंड में खेलोगे तो फिर वही कहानी होगी दोस्तों। हो सकता है कि आपको आसान ग्रुप मिलने के बाद भी आप, हो सकता है आप सेकंड थर्ड फिनिश कर जाओ, फिर एक मिसहैपनिंग हो जाए और आप फिर से यहाँ पे हो सकता है एएफसी एशियन कप के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाओ। तो इस चीज़ों को बदलना ज़रूरी है। अभी आप दो तीन महीने जो खाली बैठे हुए हैं, आप कम से कम एक महीने में एक दो मैच कराओ, कुछ यहाँ पे इंटर कॉन्टिनेंटल कप करा दो, किसी टीम्स को बुला लो, या नेपाल को ही बुला लो, तजिकिस्तान को बुला लो, नॉर्थ कोरिया को बुला लो, मलेशिया को बुला लो, किसी को भी बुला लो, कम से कम मैचेस दो जो Indian National Football Team की, अ, जो भी हैं उनको मैचेस देना मेरे हिसाब से बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात करें दोस्तों कोच की, igor stmach की, तो मेरे हिसाब से ज़रूरी है कि अब उनको चेंज कर देना, क्योंकि अगर उनके रिकॉर्ड ट्रैक की बात करें या ट्रैक रिकॉर्ड जो भी हम बोल सकते हैं उनकी बात करें, तो मुझे बहुत ही प्रॉमिसिंग रिकॉर्ड उनकी कभी नहीं दिखी। ये क्रोएशिया एक ऐसी बड़ी टीम है जिनको उन्होंने किया है यहाँ पे कोच, लेकिन वो भी बस एक सालों तक। और अगर हम एवरेज ड्यूरेशन बात करें उनकी कोचिंग की या उनकी रिलेशन की किसी भी टीम के साथ, तो 0.90 ईयर्स की रही है। तो आप सोच सकते हो किसी भी टीम के साथ वो सक्सेसफुल नहीं हो सके हैं, और क्या सोच के उनको लाया गया था, मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा है। उनके जगह पे काफ़ी ऑप्शन थे, अल्बर्ट रोका थे, आ, यहाँ पे हकान थे, एरिक्सन थे, मतलब बहुत सारे कोच थे। एक ऐसे कोच थे जो वियतनाम के भी कोच हैं, उन्होंने भी अप्लाई किया था Indian National Football Team के हेड कोच के लिए। और देखो आप वियतनाम को उन्होंने थर्ड राउंड में लेके गए हैं वो FIFA World Cup Qualifiers की, उन्होंने एशियन कप डायरेक्टली क्वालिफाई कर लिया सेकेंड राउंड से। तो उस चीज़ों को आपको देखना चाहिए कि आपने किसको सेलेक्ट किया है। और यहाँ पे अगर आप किसी को भी ले आओगे, अभी आप वियतनाम वाले कोच को भी ले आओगे, आप उसको मैच नहीं दोगे तो थिंग्स विल नॉट वर्क. बिल्कुल मैं आपको बता सकता हूँ। आप किसी को भी उठा के ले आओ भाई, आप मैनचेस्टर सिटी के कोच को उठा ले आओ, पेप को उठा के ले आओ, आप उसको मैच नहीं दोगे Indian National Football Team के साथ, आप एज अ यूनिट यहाँ पे मैचेस नहीं ऑर्गेनाइज कराओगे Indian National Football Team के लिए, तो चीज़ें बिल्कुल सेम रहने वाली हैं, चेंज नहीं होने वाली हैं, चाहे आप पचास साल साठ साल ले लो। और बाकी जो आपसे पीछे की टीम है अफगानिस्तान बांग्लादेश, वो आपसे कहीं आगे निकल जाएंगे और आप कहीं पीछे रह जाएंगे। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के ज़रिए यही कहना चाहता था कि अगर एआईएफएफ को ये मैसेज पहुंचता है हम फैंस के ज़रिए, क्योंकि मेरा काम ही यही है कि मैं फैंस के बाद यहाँ पे यूट्यूब पे या जो भी मेरे पास नॉलेज है फुटबॉल की, जो भी मैं एनालिटिक्स करता हूँ फुटबॉल की, वो मैं आप तक पहुँचा सकूँ। और बहुत लोग बोलते हैं कि आप शुभम वीडियो नहीं डालते हो रोज़, मतलब बाकी यूट्यूबर्स रोज़ वीडियो डालते हैं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैं एक आ, मतलब कह सकते हैं कि फुल टाइम यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं एज अ फ़ैन हूँ। मेरा दिल जो है वो इंडियन फुटबॉल के धड़कता है। मैं किसी को ब्लेम नहीं करना चाहता, लेकिन रोज़ वीडियो डालना और कोई उतना इंपॉर्टेंट टॉपिक के बिना वीडियो डालना, छोटे छोटे ट्रांसफ़र्स के लिए मैंने इंस्टाग्राम बना लिया, वहाँ जाके आप फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको अपडेट्स मिल जाएगा। और छोटे छोटे ट्रांसफ़र्स के लिए मैं यहाँ पे रोज़ वीडियो डालूँ, कोई भी टॉपिक उठा के वीडियो डालूँ, तो उससे मेरे को नहीं लगता कि किसी का भी यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है। फ़ायदा बस मेरा होगा कि हाँ मैं रोज़ वीडियो डालूँगा तो मेरे को ज़्यादा पैसे आएंगे, लेकिन मैं पैसे के लिए ये चीज़ें नहीं कर रहा हूँ। मेरा एक अलग डोमेन है, बिल्कुल मैं ये मेरा फुल टाइम नहीं है, बस मैं पैशन है इंडियन फुटबॉल को फॉलो करना और साथ में इसको सपोर्ट करना, एक बहुत ही बड़ी ऊंचाई पे ले जाना, एक बहुत ही बड़ा फ़ैन बेस बनाना, इसलिए मैं इस पर इतना मेहनत करता हूँ यूट्यूब पे। तो जो भी लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं इस चैनल को दोस्तों, वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो करते हैं ख़त्म, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में बहुत ही जल्द।